कैसे हो जवानों, आशा करता हूं कि सभी शानदार और बिल्कुल जबरदस्त होंगे। आरपीएफ कांस्टेबल दरोगा, अब देखो थोड़ी बहुत तो दिक्कत हो ही रही है क्योंकि आरपीएफ दरोगा का एग्जाम का डेट तो ये लोग दे दिए, लेकिन कांस्टेबल वाले फंस गए हैं। और अभी रेलवे के द्वारा भाई अनएक्सपेक्टेडली फिर से एक नोटिस 2025 में जितनी सारी वैकेंसीज आने वाली है उसका भी दे दिया गया है। और इसमें देखने से हमको तो नहीं लग रहा कि कहीं भी जो है इसमें सिपाही दरोगा की वैकेंसी के बारे में बात किया गया है। अब एएलपी के बारे में बात किया गया है, टेक्नीशियन के बारे में बात किया गया है, अब non technical popular graduate, under graduate दोनों वैकेंसी के बारे में बात किया गया है, जेई के बारे में बात किया गया है, ठीक है, और इसके बाद से मिनिस्ट्रियल आइसोलेटेड कैटेगरी के बारे में बात किया गया है। अब लेवल वन से लेकर लेवल सिक्स तक की नौकरी के बारे में बात किया गया है, लेकिन यहाँ पे कहीं आरपीएफ एसआई और कांस्टेबल के बारे में बात नहीं किया गया है जो 2025 में वैकेंसी आएगी। तो इससे दो तीन चीजें सामने आती है। अब जिस हिसाब से हमें देख रहा, आप कुछ ऐसे होंगे जो इसको और अच्छे से एक्सप्लेन करें तो शायद इसी में निकाल दे कि हाँ भैया इस कैटेगरी में हो सकता है कि आरपीएफ कांस्टेबल दरोगा की वैकेंसी आए 2025 में, लेकिन ये अनएक्सपेक्टेड है और देखने से दो तीन चीजें सामने आ रही है कि जिस हिसाब से ये नोटिफिकेशन पब्लिश किया गया है, अनुमानतः है कि 2025 में आरपीएफ कांस्टेबल दरोगा की वैकेंसी नहीं आएगी, वो इसी साल जो है इस पोस्ट में इंक्रीजमेंट की जाएगी। तो आइए पूरा फुल डिटेल में समझते हैं कि क्या कैसे आपको देखने को मिलेगा। देखिए आरपीएफ कांस्टेबल दरोगा दोनों की तैयारी आपको बिल्कुल करना पड़ेगा। Rpf SI की तो वैकेंसी का Exam का डेट भी आपको मिल चुका है, तो इसकी तैयारी करने के लिए चाहे आप सिपाही भरे हो चाहे दरोगा भरे हो, मैथ्स रीजनिंग और जीएस पढ़ना है। इवन किसी भी रेलवे की वैकेंसी के लिए मैथ्स रीजनिंग और जीएस ही पढ़ना है आपको। प्रीवियस ईयर के जितने सारे क्वेश्चन पेपर है अगर उसको आप पढ़ते हो अच्छे तरीका से तो उससे आपकी 80% तैयारी हो जाएगी, जहां तक हमें अनुमान है। इसके लिए क्या करिए, किरण पब्लिकेशन का आप किताब ले लीजिए। आपको जो है पार्टिकुलरली मतलब कि जीएस के लिए क्वेश्चन बैंक प्रीवियस ईयर के देखने को मिल जाएंगे, मैथ्स के लिए क्वेश्चन बैंक सारे क्वेश्चन प्रीवियस ईयर के रहेंगे, वो भी टॉपिक वाइज आपको देखने को मिल जाएंगे। ठीक इसी प्रकार रीजनिंग के भी क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे। अब ये जो है आपको प्रैक्टिस करने में काफी ज्यादा मदद मिलेगा। रीजनिंग मैथ्स तो प्रैक्टिस का ही है, तो 50-50 100-100 क्वेश्चन डेली प्रैक्टिस करिए, बिल्कुल जेन्युइन क्वेश्चन जो आपके डायरेक्ट एग्जाम में पूछे जाते हैं यहां से हो जाएगा। और जीएस के लिए तो आपको पता ही है, सामान्य ज्ञान का कोई किताब ले लीजिए वन लाइनर का, और प्रीवियस ईयर के देखते रहिए। और रही बात करेंट अफेयर्स की, तो करेंट अफेयर्स तो एग्जाम के 10 दिन पहले पढ़ लीजिएगा, 500 क्वेश्चन देख लीजिएगा, 5-7 क्वेश्चन आते हैं लड़ ही जाएंगे। इस तरह से तैयारी को अपने जारी करके रखिए ताकि कोई समस्या न आए। आरपीएफ कांस्टेबल की वैकेंसी आई है, इसका क्या सीन रहने वाला है। देखो ऐसे भी जो है पेपर के माध्यम से आरआरबी के डायरेक्टर के द्वारा बता दिया गया है कि ये वैकेंसी में हम लोग इंक्रीजमेंट करेंगे और रेलवे में ये चीजें आपको देखने को भी मिल रही है अदर वैकेंसी में। और ये जो नोटिस आई है, मतलब कि नया कैलेंडर आया है, इसमें हमारे हिसाब से तो कहीं नहीं दिख रहा। एक लेवल वन दिख रहा, लेकिन लेवल वन में तो लेवल टू और लेवल लेवल थ्री की नौकरी है कांस्टेबल की, और दरोगा तो लेवल सिक्स की, तो कहीं ना कहीं इसमें तो हमको नहीं दिख रहा कहीं भी दरोगा सिपाही की वैकेंसी। तो जहां तक पॉसिबिलिटी नजर आ रहा कि आपको जो है वैकेंसी का इंक्रीजमेंट, मतलब 2025 वाली भी वैकेंसी का इंक्रीजमेंट हो सकता है कि इसी में की जाएगी जो 24 में आई है। तो इसलिए जो है जो छियालीस सौ लगभग पदों पे वैकेंसी है, इसकी संख्या 10 के के अराउंड आपको देखने को मिलेगी। अब दरोगा का एग्जाम जो है दिसंबर के आसपास देखने को मिलेगा, तो दरोगा का एग्जाम तो आपको हो जाएगा। एग्जाम के बाद रिजल्ट जब आएगा ना, तो हो सकता है रिजल्ट बढ़ा के दिया जाए, जब सीटों की संख्या बढ़ा दी जाए, ये चीजें देखने को मिलेगी। लेकिन कांस्टेबल का दूर दूर तक जो है कुछ देखने को नहीं मिल रहा। तो पूरा 2024 तक के एग्जाम का शेड्यूल जारी कर दिया गया है आरआरबी के द्वारा। अब जैसे 2025 में शेड्यूल जारी किया जाता है 2024 वैकेंसी के एग्जाम का, तो सबसे पहले जहां तक हमें लग रहा कि आरपीएफ कांस्टेबल का ही एग्जाम होगा। तो उम्मीद है कि जनवरी के लास्ट तक, फरवरी मार्च में जो है 99% आरपीएफ कांस्टेबल का एग्जाम देखने को मिले। तो अमूमन देख सकते हो 45 से 60 दिन के आसपास दरोगा के लिए आपको समय है और कांस्टेबल के लिए और एक मंथ जोड़ सकते हो, मान लें 90 दिन, मतलब तीन महीने के आसपास आप जोड़ सकते हो। 70 से 90 दिन के आसपास समय जो है आपका कांस्टेबल के पास है। लेकिन अगर बात करें रिजल्ट की, तो जहां तक हमें लग रहा है कि दोनों का रिजल्ट वही एक महीना के गैप में ही देखने को मिलेगा। तो ये दोनों एग्जामिनेशन में एक मंथ का आपको गैप रह सकता है। तो इसलिए चाहे सिपाही भरे हो चाहे दरोगा भरे हो, तैयारी हालत में रहो, क्योंकि वैकेंसी की संख्या भी बढ़ेगी और साथ साथ जो है आपका एग्जामिनेशन जो है जनवरी के आसपास देखने को मिल सकता है। कोई भी क्वेश्चन क्यूरी हो कमेंट बॉक्स में पूछिए, साथ साथ इंस्टाग्राम पे पर्सनली भी आप लोग पूछ सकते हो। तो यही एक एक्सपेक्टेशन है और रेलवे के द्वारा एक नया चीज इंप्लीमेंट किया जा रहा है भैया, ये लो कैलेंडर।